Darkness.
Hello friends, welcome back to my channel. आज का व्लॉग आपको टाइटल देखकर पता ही चल गया होगा किस पर है। आज का व्लॉग है karwa chauth पर। ये karwa chauth के एक दिन पहले रात को मैंने मेहंदी लगाई थी। ये उसकी एक छोटी सी क्लिप मैंने यहाँ पर रिकॉर्ड की थी आप लोगों के साथ, तो सोचा आपके साथ शेयर कर दूँ। यहाँ पर मैंने दोनों हाथों पर मेहंदी लग गई है। अगले दिन फिर हमने सुबह ये पूजा का सेटअप किया। यहाँ पे हमने कहानी सुनी। कहानी सुनने के बाद हम लोग छत पर गए और सूर्य देवता को हमने यहाँ पे अर्घ दिया। हमारे यहाँ पे कहानी सुनने के बाद सूर्य देवता को अर्घ देते हैं। अब चलते हैं हम रात के खाने पर। मैं यहाँ पर बना रही हूँ Rabdi, जिसके लिए मैंने यहाँ पे एक पैन लिया है। उसमें मैंने एक टीस्पून घी ऐड कर दिया है। इसके बाद हम इसमें थोड़े से ड्राई फ्रूट्स ऐड करेंगे, जिसमें मैंने लिया है काजू और बादाम। आप अपने हिसाब से जो आपको ड्राई फ्रूट्स पसंद हो वो आप ऐड कर सकते हो। उसके बाद हम इनको रोस्ट करेंगे। इनको गोल्डन ब्राउन होने तक रोस्ट करेंगे। जैसे मेरे देख सकते हैं आप, गोल्डन ब्राउन हो चुके हैं, अच्छे से ये रोस्ट हो गए हैं। अब हम इनको गैस पे से नीचे रख के थोड़ी देर ठंडा होने के लिए रख देंगे। इसके बाद मैंने यहाँ पर bread ली है, दो ब्राउन bread की स्लाइस ली है, जिनको मैंने ग्राइंडर जार में टुकड़े करके डाल दिए, छोटे-छोटे टुकड़े करके डाल दिए हैं। आप यहाँ पर वाइट bread का भी यूज कर सकते हैं। मेरे पास ब्राउन bread थी तो मैंने ब्राउन bread का यूज किया है। आप क्वांटिटी के हिसाब से स्लाइस बढ़ा सकते हैं। यहाँ पर मैंने कच्चा दूध लिया है। इसको आप कच्चे दूध में ही इसको ग्राइंड करें, गर्म दूध में ना करें, और इसमें थोड़ा सा ही दूध डालें। उसके बाद इसको ग्राइंड कर लें, अच्छे से इसका पेस्ट बना लें। मैंने यहाँ पर दूध को गर्म करने के लिए गैस पे रख दिया है। उसके बाद हम इसको अच्छे से गर्म होने देंगे। इसकी फ्लेम ज़्यादा हाई नहीं करेंगे, इसको मीडियम गैस पे ही अच्छे से गर्म होने देंगे। तब तक हम दूसरी तैयारी कर लेंगे। सबके यहाँ पर अलग-अलग खाना बनाया जाता है, सब अपनी पसंद का बनाते हैं। तो मैंने यहाँ पे सोचा कि आज मीठे में Rabdi और सब्जी और पूरी बनाई जाए। यहाँ पर मैंने जो bread स्लाइस और दूध लिया था उसको ग्राइंडर में ग्राइंड कर लिया है। अब मेरा दूध गर्म हो गया है, इसमें अच्छे से बॉईल आ गया है, आप देख सकते हैं। बॉईल आ जाने के बाद जो हमने bread और दूध का मिक्सचर जो ग्राइंड में, ग्राइंडर में किया था वो इसमें डाल देंगे। वो इसमें डालने के बाद हम लगातार इसको हिलाएँगे, इसको चलाते रहना है इसको थोड़ी देर के लिए। अगर हम इसको छोड़ देंगे तो ये नीचे लग जाएगा। इसको पाँच मिनट तक, पाँच से सात मिनट तक इसको हम अच्छे से चलाएँगे। इसमें एक बॉईल आ जाएगा, उसके बाद हम इसको छोड़ सकते हैं। फिर हम गैस की फ्लेम कम करने के करके इसको धीरे-धीरे पकने के लिए छोड़ देंगे। यहाँ पे मैं इसको थोड़ी देर चला रही हूँ ताकि नीचे ना लगे।
अब मैंने इसकी गैस की फ्लेम कम कर दी थी। अब मैं पूरियों की तैयारी कर रही हूँ, जिसके लिए मैंने आटा लिया है, उसमें थोड़ी सी अजवाइन डाली है और उसमें मैंने थोड़ा सा नमक डाल दिया है। आप इसमें थोड़ा सा चीनी भी ऐड कर सकते हैं। मैंने यहाँ पे थोड़ी सी चीनी डाल दी है, बिल्कुल थोड़ी सी डालनी है जिससे पूरी अच्छे से फूल जाती हैं। इसमें फिर मैंने डाला है मोयन के लिए तेल डाला है। आप इसमें मोयन के लिए घी भी यूज कर सकते हो। मैंने यहाँ पे मूंगफली का तेल यूज किया है मोयन डालने के लिए। आप अपने घर में जो यूज होता है आप वो डाल सकते हैं। फिर इसको हम हाथों से अच्छे से पहले मिक्स करेंगे। मिक्स करने के बाद हम इसका एक अच्छा सा टाइट डो लगा लेंगे। रोटी जो बनाते हैं वैसा डो नहीं लगाना है, थोड़ा पूरियों का हमें सख्त डो लगाना है। यहाँ पे मेरा आटा लग गया है। हम इसको थोड़ी देर के रेस्ट करने के लिए छोड़ देंगे। इसी बीच हम सब्जी की तैयारी करेंगे। मैं यहाँ पर सब्जी बना रही हूँ शाही पनीर, जिसके लिए मैंने एक पैन लिया है, उसमें मैंने ऑयल डाल दिया है। यहाँ पे मैंने तीन से चार छोटे साइज़ के टमाटर और दो बड़ी प्याज ली थी, उनको रफली चॉप कर लिया है। अब हम तेल गरम हो जाने के बाद हम इसमें थोड़ा सा जीरा ऐड करेंगे तेल में। जीरा अच्छे से भुन जाने के बाद हम इसमें जो हमारे खड़े मसाले हैं वो ऐड करेंगे। आपके पास जो अवेलेबल हो आप वो डाल सकते हो। मैंने यहाँ पे दो तेज़ पत्ते डाले हैं। उसके बाद मैंने यहाँ पे छोटी हरी इलायची तीन से चार इलायची मैंने यहाँ पे डाली है। उसके बाद मैंने यहाँ पे दो लाल सूखी मिर्च डाली है। अब हम इनको अच्छे से रोस्ट कर देंगे। इनको अच्छे से रोस्ट करना है, इनको थोड़ा चलाते रहना है वरना ये जल जाएँगी। फिर इसके बाद हम यहाँ पे जो हमने रफली चॉप की हुई हमारी प्याज थी वो इसमें ऐड कर देंगे। ऐड करने के बाद हम इसको अच्छे से पकाएँगे प्याज को। काफ़ी लोग यहाँ पे व्रत के खाने में प्याज नहीं खाते हैं। हमारे यहाँ पर प्याज हम डालते हैं, तो मैंने यहाँ पर प्याज डाली है। सबके अपने अपने तरीके होते हैं, कई लोग प्याज खाते हैं, कोई नहीं खाते। आपके घर में जैसा खाया जाता आप वैसा बनाइए। अगर आपको प्याज यहाँ पे नहीं डालनी है तो आप यहाँ पे प्याज को स्किप कर सकते हैं। अब हम यहाँ पे प्याज को अच्छे से भून लेंगे। हम भूनने के बाद हम साइड में जो हमारी Rabdi चल रही है उसको भी हम बीच में चेक कर लेंगे। जैसे आप देख रहे हो, जितना मैंने दूध डाला था उससे भी आधा दूध हो गया है। अब ये अच्छे से पकने लग गई है। हम इसको बीच-बीच में चलाते रहेंगे ताकि ये नीचे लगे नहीं। अभी ये अच्छे से पूरी तरह तैयार नहीं हुई है तो इसको हम और पकने देंगे। अब हम प्याज को देखते हैं। यहाँ पे हमारी प्याज सिक गई है तो हम इसमें हमारे जो हमने टमाटर काटे थे वो ऐड करेंगे।
टमाटर ऐड करने के बाद हम इसको अच्छे से पूरे को मिक्स कर देंगे और हम टमाटर को भी अच्छे से पका लेंगे। फिर इसके बाद हम इसमें थोड़े से काजू ऐड करेंगे। मैंने यहाँ पर थोड़े से एक मुट्ठी जितने काजू लिए थे वो इसमें मैंने ऐड कर दिए थे। अब इनको अच्छे से सबको पकाएँगे एक साथ। अब हम यहाँ पे हमारी Rabdi एक बार फिर से देख रहे हैं, ये अच्छे से पक गई है। अब हम इसमें थोड़ा चीनी ऐड कर देंगे। चीनी आप अपने टेस्ट के हिसाब से ऐड कर सकते हो, जिसको ज़्यादा मीठा पसंद हो तो उस हिसाब से, जिसको कम पसंद हो वो कम डाल सकते हैं। चीनी डालने के बाद इसका जो Rabdi का है वो थोड़ी पतली हो जाएगी, लेकिन हमें इसको थोड़ी देर और पकाना है। यहाँ पे देखिए, मैंने यहाँ पे जो हमारे टमाटर प्याज थे उसमें मैंने थोड़ा सा नमक ऐड कर दिया है। हम इसी स्टेज पे नमक ऐड करेंगे। जो भी हम सब्जी में जितना भी नमक डालेंगे हम इसी टाइम डालेंगे। आप अपने स्वाद के अनुसार थोड़ा कम ज़्यादा आप ऐड कर सकते हो। और नमक डालने के बाद जो प्याज टमाटर जो पकते हैं उनकी जो स्पीड है वो थोड़ी तेज़ हो जाती है, वो अच्छे से पकने लगते हैं नमक डालने के बाद। और इनको नमक डालने के बाद मैंने अच्छे से मिला दिया है। यहाँ पर आप देख सकते हो मेरे टमाटर प्याज जो काजू थे वो सब अच्छे से पक गए हैं। अब हम इनको गैस बंद करके थोड़ी देर ठंडा होने के लिए रख देंगे। इनको अच्छे से ठंडा करना है, गर्म नहीं रखना है। इसको ठंडा हो जाने के बाद हम इनको ग्राइंडर में ग्राइंड करेंगे। अब हम हमारी Rabdi देख रहे हैं। यहाँ पे देखिए Rabdi पूरी तरह से बनकर तैयार हो गई है और ये अच्छे से गड्डी भी हो गई है। मैंने यहाँ पर जो स्टार्टिंग में जो ड्राई फ्रूट्स रोस्ट किए थे वो कट कर लिए थे, वो अभी मैं Rabdi में ऐड कर रही हूँ। ये Rabdi में ऐड करने के बाद हम इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे। आप यहाँ पर अपने पसंद के भी ड्राई फ्रूट्स डाल सकते हो जो आपको पसंद हो। अब इनको अच्छे से मिक्स करने के बाद थोड़ी देर हम हार्डली वन या टू मिनट इसको हम फ्लेम पे रखेंगे। उसके बाद हम गैस बंद कर देंगे और हमारी Rabdi तैयार हो जाएगी। अब यहाँ पर जो मैंने टमाटर प्याज और काजू का जो हमने फ्राई किया था वो हम मेरा ठंडा हो गया है। अब उसको ग्राइंडर जार में डाल के मैं उसको ग्राइंड कर लूँगी अच्छे से।
यहाँ पर मैंने जो पनीर था उसको पीस में कट कर लिया है। जितना भी पनीर मुझे चाहिए था उस हिसाब से मैंने पनीर को कट कर लिया है। फिर मैंने यहाँ पर जो हमारा पेस्ट था वो ग्राइंड कर लिया। ग्राइंड होने के बाद हम उसी पैन में थोड़ा सा ऑयल डालेंगे और उसमें थोड़ा सा जीरा डालेंगे और उसको जीरे को थोड़ा पकने देंगे। जीरा पकने के बाद जो हमने पेस्ट तैयार किया था टमाटर प्याज का, वो हम इसमें ऐड कर देंगे। हम इसमें ऐड करेंगे तब थोड़े छींटे आएँगे, तो आप थोड़ा ध्यान से अच्छे से इसमें डालें। उसके बाद हम इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे। इसको जो हमारा तड़का लगाया था जीरे में, तेल में, उसमें अच्छे से इसको हम मिक्स कर देंगे। उसके बाद हम इसको थोड़ी देर के लिए छोड़ देंगे। मेरे ग्राइंडर जार में थोड़ा पेस्ट रह गया था तो उसमें मैंने थोड़ा और पानी डाल के और वो जो पेस्ट लग रहा था जार में वो पूरा अच्छे से साफ़ करके वो भी मैंने इसमें ऐड कर दिया था। इसके बाद हम इसको थोड़ी देर चलने देंगे। हम इसको अच्छे से थोड़ी देर के लिए चलाएंगे। फिर इसमें हम चलाने के बाद हम इसमें जो हमारे पनीर हमने जो पीस किए थे वो पनीर ऐड कर देंगे। बीच बीच में रवि भी मेरी आकर थोड़ी हेल्प कर रहे थे और बच्चों को वो ही देख रहे थे, इसलिए मैं फटाफट खाना बना रही थी। यहाँ पर अब हम हमारी सब्ज़ी बनकर लगभग रेडी हो गई है। हम इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे। अगर आपके पास कसूरी मेथी हो तो आप इसमें कसूरी मेथी भी हाथों से क्रंच करके अच्छे से इसमें डाल सकते हैं। हमारी सब्ज़ी अब यहाँ पे तैयार हो गई है। हम इसमें थोड़ा सा क्रीम ऐड करेंगे। मेरे पास क्रीम नहीं थी, मैंने घर की बनी हुई मलाई थी, वो लगभग टू टीस्पून मैंने इसमें ऐड की थी। अगर आपके पास मलाई हो तो आप मलाई ऐड कर सकते हो या फिर अमूल की जो क्रीम आती है आप वो ऐड कर सकते हो। मैंने यहाँ पर घर की जो मलाई थी मेरे पास, मैंने वो ऐड कर दी थी। फिर इसके बाद हम इसको थोड़ी देर अच्छे से मिला देंगे और हमारी ये सब्ज़ी एकदम बनकर रेडी हो गई है। लास्ट में हम इसमें थोड़ा सा वन टीस्पून जितना गरम मसाला ऐड कर देंगे। गरम मसाला ऐड करने के बाद हम इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे और जो गैस की फ्लेम है वो हम इस अब बंद कर देंगे। गरम मसाला हमें इस सब्ज़ी में सबसे लास्ट में ऐड करना है। और यहाँ पर देखिए हमारी सब्ज़ी अच्छे से बनकर तैयार हो गई है।
मैंने यहाँ पर सब्ज़ी को एक बाउल में निकाल दिया था। अब देख सकते हो हमारी सब्ज़ी कितनी अच्छी तैयार हुई है बनकर। और साथ में मैंने जो हमारी Rabdi तैयार हुई थी उसको भी मैंने एक बोल में निकाल दिया था। यहाँ पर हमारी Rabdi और जो सब्ज़ी है वो बनकर एकदम तैयार हो गई है। और मैंने यहाँ पर फिर पूरियाँ बना ली थी। पूरियों की क्लिप मैंने रिकॉर्ड नहीं की। मेरी जो थाली थी व्रत की वो इस तरह की थी। यहाँ पर चाँद निकल गया था। चाँद निकलने के बाद हमने पूजा की। साहब ने मेरा फास्ट पानी पिलाकर पूरा किया। पानी पिलाने के बाद उन्होंने मेरे को मिठाई खिलाई। सबके घरों में अलग अलग तरीके से पूजा की जाती है। मेरे घर में जैसे पूजा की जाती है वैसे हमने की। और मैंने ये छोटी सी क्लिप आपके लिए रिकॉर्ड की थी। यहाँ पर साहब ने मुझे गिफ्ट दिया था, वो मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। यहाँ पे है ये गोल्ड की रिंग। I hope आपको वीडियो अच्छा लगा हो। अगर आपको कुछ भी वीडियो में अच्छा लगा हो तो please like, subscribe and share. अब मिलते हैं हम अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।